नमस्कार दोस्तों, मैं हूं doctor Jasmeet Ahluwalia, bariatric advance laparoscopic and laser surgeon, और इस वीडियो में हम बात करेंगे कि डाइट से वेट लॉस कैसे करें। वेल, सबसे पहले ये जानिए कि वेट लॉस किसके लिए ज़रूरी है। अगर आपका बी एम आई 22.5 से ज़्यादा है, अगर आप इंडियन हैं या एशियन हैं, तो आपका वेट रिक्वायर्ड अपर लिमिट से ज़्यादा है और आपको वेट लॉस की ज़रूरत है। वेट लॉस का मतलब फ़ैट लॉस है, हम अपना फ़ैट कम करना चाहते हैं। अगर आपका बी एम आई आपकी मसल मास की वजह से ज़्यादा है तब उसके लिए कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर आपकी बॉडी में फ़ैट की कंटेंट रिक्वायर्ड से ज़्यादा है तब आपको वेट लॉस करना चाहिए। फ़ैट बहुत तरह से हमारी बॉडी को हार्म करता है और इसकी क्वांटिटी अगर ज़रूरत से ज़्यादा रहेगी तो बहुत सारे चेंजेस बॉडी में आएंगे जो आपके बॉडी को लगभग हर ऑर्गन को अफेक्ट करते हैं। वेट लॉस के स्पीड से होना चाहिए, at least half to one K G per week weight loss होना चाहिए अगर आपका वेट लॉस करने का तरीका कारगर है तब। बहुत रैपिड वेट लॉस करने से भी नुकसान होता है, सो एक क्रैश कोर्स या बहुत रैपिड वेट लॉस करने की कोशिश ना कीजिए। तो वेट लॉस के लिए सबसे पहले अपने खाने को समझिए। खाने में तीन तरह की चीज़ें होती हैं जिसको हम डिवाइड करते हैं प्रोटीन्स, कार्बोहाइड्रेट्स और फैट्स में। प्रोटीन्स हमारे मसल और बॉडी के बाकी सेल्स को बनाने में मदद करती हैं और इसीलिए प्रोटीन्स की क्वांटिटी डाइट में अच्छा रखना बहुत ज़रूरी है। प्रोटीन्स को कोशिश कीजिए कि डाइट में पहले लीजिए, इससे सेटाइटी जल्दी आती है, यानी कि आपको और खाने की इच्छा कम हो जाती है। जबकि अगर आप मीठा खा रहे हैं या ज़्यादा फैटी फूड खा रहे हैं तो आपका पेट जल्दी नहीं भरता और आपको ज़्यादा खाने खाने की क्रेविंग रहती है। तो प्रोटीन्स में अगर आप नॉनवेज खाते हैं तो चिकन, फ़िश, एग का वाइट हिस्सा, ये बहुत अच्छे प्रोटीन के सोर्सेज हैं। कोशिश कीजिए कि चिकन को आप फ्राई ना करें, उसमें ऑयल की क्वांटिटी कम से कम रखें। कोशिश कीजिए बॉयल्ड हो या रोस्टेड हो ताकि ऑयल उसमें ना के बराबर हो। अगर आप वेजिटेरियन डाइट लेते हैं तब उसमें आप सोयाबीन के प्रोडक्ट्स ले सकते हैं। दाल, बीन्स, पीस, चने, राजमा, इन सब में भी प्रोटीन सोर्सेज अच्छे होते हैं। दाल चावल ले रहे हैं तो कोशिश कीजिए दाल की क्वांटिटी ज़्यादा रखिए ताकि प्रोटीन ज़्यादा अच्छी रहे। डाइट में अगर प्रोटीन पहले लेंगे तो आपकी सटाइटी भी जल्दी होगी और आपका प्रोटीन कंटेंट भी ज़्यादा रहेगा और ऐसा करके आप अपना कार्बोहाइड्रेट्स और फैट्स को कम कर पाएंगे। जैसे आपने देखा होगा कि ग्लूकॉन डी की ऐड में दिखाया जाता है कि इससे बहुत जल्दी एनर्जी मिलती है, तो ये बहुत हद तक ट्रू है। सिंपल शुगर्स हमारी बॉडी के अंदर इमीडिएटली एब्जॉर्ब हो जाती हैं और ये ब्लड में जाके हमें डायरेक्ट एनर्जी का सोर्स प्रोड्यूस करती हैं। लेकिन इसकी एक डाउन साइड भी है। सिंपल शुगर ज़्यादा लेने की वजह से जब एनर्जी एक्सेस हो जाती है तो बॉडी इसे फैट में कन्वर्ट करके एज अ फैट इसे एनर्जी सोर्स स्टोर कर लेती है, यानी कि ज़्यादा सिंपल शुगर्स लेने से आपका वेट बढ़ सकता है।
तो हमने सिंपल शुगर्स अपनी बॉडी में अवॉइड करनी है, जैसे कि सिंपल चीनी, हनी, गुड़, इन सब की क्वांटिटी को रिस्ट्रिक्ट करके रखना है और जितना कम से कम हो सके इसे यूज़ कीजिए। इवन आर्टिफिशियल स्वीटनर्स के भी अपने साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं, तो कोशिश कीजिए कि उन्हें भी अवॉइड करें। सो कार्बोहाइड्रेट्स जितने कॉम्प्लेक्स होंगे, यानी कि बॉडी उसको एब्जॉर्ब करने में जितना ज़्यादा टाइम लेगी और जितना कम एब्जॉर्ब कर पाएगी उतना ही अच्छा है। सो खाने में कार्बोहाइड्रेट्स को कॉम्प्लेक्स रखिए ताकि बॉडी को उसे एब्जॉर्ब करने में टाइम लगे और उसे पूरा एब्जॉर्ब ना कर पाए, ताकि आपको टेस्ट भी आए, कार्बोहाइड्रेट्स के इंटेक भी ठीक रहे और आपको मोटापा भी ना हो। तो इसमें आप ज्वार, बाजरा, ओट्स, दलिया ऐसी चीज़ें ले सकते हैं जिसमें कि कार्बोहाइड्रेट्स की क्वांटिटी कम रहती है। फिर बात करते हैं फैट्स की। फैट्स में वो फैट अवॉइड कीजिए जिसमें कि अनहेल्दी फैट है, जैसे वो चीज़ें जिसमें री हीटेड फैट यूज़ किया गया है, जैसे बाज़ार में मिलने वाले समोसे, कचौरी, जिसमें बार बार सेम फैट को यूज़ किया जाता है, जिससे कि वो अनहेल्दी फैट में कन्वर्ट हो जाता है। स्टोर्ड फूड जैसे चिप्स वगैरह मार्केट में मिलते हैं, पैकेज फूड और बेकरी के आइटम्स में भी फ़ैट अनहेल्दी रहता है। आप कोशिश कीजिए क्रीम का कंजम्पशन कम से कम कीजिए। ऐसा नहीं है कि फ़ैट बिल्कुल ही ज़ीरो करना है, लेकिन फ़ैट जितना हेल्दी रहेगा उतना ही आपके लिए अच्छा है। सो ट्रांस फैट्स हमें बॉडी में कम करने हैं और पॉली अनसेचुरेटेड फैट्स की क्वांटिटी बढ़ानी है। सो जो आप कुकिंग ऑयल यूज़ कर रहे हैं उस पर ध्यान दीजिए कि वो पूफा में ज़्यादा हो और उसके अलावा आपको बाकी फैट्स की सोर्सेज की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसके बाद बात करते हैं विटामिन्स एंड मिनरल्स की। इनमें कैलोरीज नहीं होती, लेकिन ये बॉडी को अच्छे से फंक्शन करने में हेल्प करते हैं और इनकी क्वांटिटी अच्छे होने से आपको वेट लॉस में भी मदद मिलेगी। इनके लिए आप सीजनल फ्रेश वेजिटेबल्स और फ्रूट्स ले सकते हैं जिनमें कि विटामिन्स और मिनरल्स अच्छी क्वांटिटी में रहते हैं। रात को डिनर थोड़ा अर्ली कीजिए, ये आपके वेट लॉस के साथ साथ आपको अगर एसिडिटी होती है तो उसमें भी हेल्प करेगी। और अच्छी नींद लीजिए, एक हेल्दी नींद लेना वेट लॉस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। रिकमेंडेड स्लीप की ड्यूरेशन आठ से दस घंटे है, सो कोशिश कीजिए कि एटलीस्ट सात से नौ घंटे आप ज़रूर रात को अच्छे चैन से सोइए। रात को सोने के लिए रात को होने वाली डिस्ट्रैक्शंस को कम कीजिए, मेडिटेशन कीजिए, योगा कीजिए, कुछ एक्सरसाइज कीजिए ताकि आपकी बॉडी रिलैक्स रहे और आपको एक हेल्दी नींद आए। वाटर का इंटेक अच्छा रखिए। पानी एक ऐसी चीज़ है जिसमें रिसर्च ने प्रूव किया है कि इसकी इंटेक अच्छी रखने से आपको वेट लॉस में हेल्प मिल सकती है और वाटर आपके कैलोरीज को भी कम करता है, मेटाबॉलिज्म को बूस्ट करता है और इसके लिए आप कम से कम आठ से बारह ग्लास पानी हर रोज़ ज़रूर लीजिए। लेकिन ध्यान दीजिए कि पानी को सब्स्टिट्यूट ना कीजिए, यानी कि पानी के बजाय juice, carbonated drinks, caffeinated drinks ये सब मत लीजिए। इससे आपकी कैलोरीज बढ़ सकती हैं और कैफीन आपकी हेल्थ के लिए नुकसानदायी हो सकती है। फिर कोशिश कीजिए कि दिन में तीन ज़्यादा बड़ी मील्स लेने के बजाय आप पाँच मील्स लीजिए, यानी ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर को थोड़ा हल्का रखिए और इन बिटवीन दो स्नैक्स लीजिए यानी कि ब्रेकफास्ट और लंच के बीच में एक और लंच और डिनर के बीच में एक। थोड़ा थोड़ा करके दिन में पाँच टाइम खाने से भी आपको वेट लॉस में हेल्प मिलेगी, आपकी डाइजेशन भी अच्छी रहेगी। फाइबर का कंटेंट ज़्यादा रखिए। फाइबर में आप अगर फ्रूट लेते हैं तो कोशिश कीजिए अगर बिना छिलके उतारे ले सकें, जैसे एप्पल, या फ्रूट जूस की बजाय होल फ्रूट लीजिए और फ्रेश वेजिटेबल्स लीजिए, जिससे कि फाइबर की कंटेंट अच्छी रहेगी और इससे भी वेट लॉस में हेल्प होगा। दाल ले रहे हैं या ग्रेन्स ले रहे हैं तो उसको भी होल लीजिए, यानी कि बिना छिलके की दाल के बजाय छिलके वाली दाल लीजिए। और अगर आटा ले रहे हैं तो उसको ज़्यादा रिफाइंड ना लीजिए, जितना वो ब्राउन होगा उतनी उसमें फाइबर की कंटेंट ज़्यादा रहेगी। कुछ चीज़ों को डाइट से कोशिश कीजिए कि बिल्कुल ही कट कर दीजिए जिनमें कि कैलोरीज बहुत ज़्यादा हैं और नरिशमेंट बहुत कम है, जैसे कि बेकरी के आइटम्स, जैसे पेस्ट्री जिसमें फ़ैट कंटेंट बहुत ज़्यादा है, चाय के साथ रस लेना जिसमें शुगर कंटेंट बहुत ज़्यादा है, बच्चे मेयोनीज़ बहुत लेते हैं, इन चीज़ों को कट कीजिए ताकि एम्प्टी कैलोरीज की इंटेक कम हो। इनके ऑल्टरनेटिव्स में वो चीज़ें लीजिए जिसमें हेल्थ कंटेंट या न्यूट्रिशन ज़्यादा है और कैलोरीज कम है, जैसे कि सीड्स, नट्स, मखानास, इन सब की क्वांटिटी आप बढ़ा सकते हैं और दूसरी स्नैक्स को कम कर सकते हैं। अगर आप अल्कोहल और स्मोकिंग ज़्यादा कर रहे हैं तो उसको कट डाउन कीजिए, इनकी वजह से भी वेट लॉस में हिंड्रेंस होती है और अल्कोहल इटसेल्फ वेट बढ़ने का बहुत बड़ा एक फैक्टर है। जब तक आप इसे कर्टेल नहीं करेंगे आपकी वेट लॉस जर्नी अच्छे से आगे नहीं बढ़ पाएगी। डाइट के बाद ध्यान दीजिए कि ये एक इनपुट आउटपुट मैकेनिज्म है, यानी कि अगर आप इनटेक डाइट से कम कर रहे हैं तो आप थोड़ा आउटपुट भी बढ़ा सकते हैं एक्सरसाइज के तरीके से। लॉन्ग टर्म तक वेट लॉस को मेंटेन करने के लिए डाइट के साथ साथ कुछ हद तक फिजिकल एक्टिविटी का भी रोल है। फिजिकल एक्टिविटी को स्टार्ट करने के लिए पहले कुछ वार्म अप कीजिए और उसके बाद आप किसी भी तरह की एक्टिविटी अडॉप्ट कर सकते हैं, जैसे जिम जाना, बॉडी को घर में स्ट्रेचिंग करना, योगा करना, वॉकिंग करना, साइकिलिंग, कोई स्पोर्ट ज्वाइन कर सकते हैं, बैडमिंटन, स्विमिंग एक्सेट्रा। जितना इन फिजिकल एक्टिविटीज़ को अपनी रूटीन लाइफ में आप अडॉप्ट करेंगे उतना ही लॉन्ग टर्म तक वेट लॉस अच्छा रहेगा। सो आई होप ये वीडियो देखकर आपको वेट लॉस के बारे में काफ़ी सारी टिप्स मिली होंगी और आप इसे अडॉप्ट करके एक हेल्दी वेट अडॉप्ट कर पाएंगे। अगर आपका बी एम आई 27.5 से ज़्यादा है तो हो सकता है कि आपको एक प्रोफेशनल वेट लॉस सर्विस की ज़रूरत हो। देन आई एडवाइस कि आप किसी नज़दीकी डॉक्टर से ज़रूर मिलिए। Signing off, Doctor Jasmeet Ahluwalia. Thank you.